नमस्कार बच्चों, यदि आपने इस वीडियो को कंप्लीट देख लिया तो Ganit के पेपर में 80 में से 50 नंबर का जो स्कोर है वो आप आराम से कर सकते हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैंने वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं, उन इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को मैंने सेलेक्ट किया है। पीछे के आपके 10 वर्षों के जो पेपर हैं उनमें मैंने वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं जो आपके हर बार बोर्ड एग्जाम में आते हैं, और इस बार भी आपके 100% वो क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिलेंगे। तो वो क्वेश्चंस मैं इस वीडियो के अंदर आपको देने वाला हूं, तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। यानी 80 में से 50 नंबर का जो स्कोर है वो आप आराम से कर सकते हैं आज के इस वीडियो को देखकर। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। सबसे पहले अपनी जो मैथ की बुक है वो आपको लेकर बैठना है, और ये वीडियो सभी बोर्ड के लिए है क्योंकि सभी बोर्ड के अंदर एनसीईआरटी का जो कोर्स है वो फिलहाल चल रहा है। ओके, तो सभी बच्चों के लिए वीडियो है, तो वीडियो को आपको पूरा देखना है। तो सबसे पहले देखिए अपनी जो एनसीईआरटी की बुक है, Maths की बुक है, वो आपको लेकर बैठना है। और Maths के अंदर आपके टोटल 1 से लेकर 15 तक के चैप्टर हैं। यानी पहला चैप्टर है आपके वास्तविक संख्या रियल नंबर, दूसरा है आपके बहुपद, और तीसरा है आपके दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म। ओके, और चैप्टर नंबर 4 है आपके क्वाड्रेटिक इक्वेशन यानी द्विघात समीकरण, और पांचवा चैप्टर है आपके समांतर श्रेणी यानी एरिथमेटिक प्रोग्रेशन, और छठा आपके ट्रायंगल यानी त्रिभुज, और सातवां आपकी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री यानी निर्देशांक ज्यामिति, और आठवां आपके त्रिकोणमिति का परिचय यानी ट्रिग्नोमेट्री, इंट्रोडक्शन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, और नौवां आपके त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, दसवां आपके सर्कल है यानी वृत्त है, और ग्यारहवां आपकी कंस्ट्रक्शन यानी रचना है, और बारहवां आपके वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, और उसके बाद में चैप्टर नंबर 13 है आपके पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन यानी सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, और चैप्टर नंबर 14 स्टैटिक्स है यानी सांख्यिकी, और चैप्टर नंबर 15 आपके प्रोबेबिलिटी यानी प्रायिकता। तो देखिए इनके सारे चैप्टर वाइज चैप्टर वाइज हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करेंगे, और वही क्वेश्चन जो आपके इस बार बोर्ड परीक्षा 2023 में गारंटेड 100% आने वाले हैं। ओके, तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो आपके, सबसे पहला जो चैप्टर है वो आपके वास्तविक संख्या यानी रियल नंबर। अब रियल नंबर के अंदर एक ही क्वेश्चन बनता है जो आपके सबसे इंपॉर्टेंट है। ओके, इस चैप्टर का सबसे खतरनाक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके हर बार बोर्ड एग्जाम में आता है। वो कौन सा क्वेश्चन है, तो उस क्वेश्चन की हम बात करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर है आपके उदाहरण नंबर 9। उदाहरण नंबर 9 को आपको अच्छे से रीड करना है, अच्छे से आपको बार बार इस क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस करनी है। तो क्वेश्चन है वो आप देख सकते हैं कि अंडरूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, यानी हमें प्रूफ करना है, हमें सिद्ध करना है कि अंडरूट तीन क्या है, एक अपरिमेय संख्या। अब अंडरूट तीन की जगह आपके अंडरूट दो भी आ सकता है, एग्जाम में अंडरूट पाँच भी आ सकता है, अंडरूट सात भी आ सकता है, अंडरूट छः भी आ सकता है, लेकिन ये क्वेश्चन आपके आने वाला है। और एक क्वेश्चन अगर आपने आपने प्रैक्टिस कर लिया तो ये सारे क्वेश्चन आप आराम से बना सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन का पैटर्न एक ही है आपके। ओके, तो अंडरूट दो, अंडरूट पाँच, अंडरूट सात, अंडरूट तीन एक अपरिमेय संख्या है, इनको सिद्ध करना आपको अच्छे से सीखना है। और ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में हर बार तीन मार्क्स का आता है, तो तीन नंबर आपके ये कन्फर्म हो चुके हैं, तो तीन नंबर ये आपको अच्छे से तैयार करने हैं। ओके, बोर्ड परीक्षा 2023 में। और उसके बाद में चैप्टर नंबर टू है हमारा पॉलिनोमियल्स यानी बहुपद। अब बहुपद के अंदर एक ही एकमात्र ऐसा क्वेश्चन है जो आपके हर बार बोर्ड एग्जाम में आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए प्रश्नावली जो एक्सरसाइज 2.3 है, तो 2.3 के अंदर पहला जो क्वेश्चन है आपके कि विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके निम्न में px को gx से भाग देने पर भागफल तथा शेषफल ज्ञात कीजिए। अब आपको पता है कि Maths का जो पेपर आता है आपके, तो बुक से कोई एक या दो क्वेश्चन आपके मैच होते हैं। नंबर की अगर हम बात करें, क्योंकि Maths के अंदर आपके नंबर है वो चेंज होते हैं। ओके, तो नंबर है वो आपके चेंज हो सकता है, लेकिन इस टाइप के जो क्वेश्चन है वो आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए एक भाग का क्वेश्चन आएगा आपके तीन नंबर का, जो आपके चैप्टर नंबर टू का क्वेश्चन होगा, और इसमें तीन क्वेश्चन आपके दे रखे हैं और बाकी इनके अलावा भी आपके एग्जाम्पल्स हैं और तो उनकी भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा आपके भाग का, तो ये भाग आपको जरूर अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में देखिए तीसरा चैप्टर है आपके, हर चैप्टर में आपके प्रत्येक चैप्टर की मैं बात कर रहा हूँ, प्रत्येक चैप्टर का मैं बताने वाला हूँ, और प्रत्येक चैप्टर से एक या दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं आपके, और वो क्वेश्चन आपके हर बार बोर्ड एग्जाम में आते हैं, क्योंकि मैंने पीछे के दस वर्षों के संपूर्ण पेपर देखे और उनमें मैंने वो क्वेश्चन सेलेक्ट किए जो आपके हर बार बोर्ड एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं, और इस बार भी एक सौ एक प्रतिशत गारंटेड क्वेश्चन है। और चैप्टर नंबर तीन है आपके दो चरों वाले रैखिक समीकरण युग्म, तो इसमें एक ही क्वेश्चन है जो आपके छह नंबर का आता है, तो ये छह नंबर भी आपको पक्का करना है। अब छह नंबर का प्रश्न क्या है आपके ग्राफ, यानी ग्राफ का क्वेश्चन आता है, और ग्राफ के लिए समीकरण है वो एग्जाम में कुछ भी आ सकता है। कुछ का मतलब यहाँ पर जैसे एग्जाम्पल आपको दे दिया जाए two x plus three y बराबर फिफ्टीन है यानी पंद्रह है, और एक है एक्स माइनस टू वाई बराबर सेवन। तो इस टाइप का एक समीकरण आपको एग्जाम में मिलेगा क्वेश्चन के रूप में, और उसका हमें क्या बनाना पड़ेगा, ग्राफ बनाना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे से तैयार करना है। तो इस चैप्टर से आपके एक ही क्वेश्चन है जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो आपके है ग्राफ। ग्राफ है वो आपको अच्छे से तैयार करना है, छः नंबर का आपके आने वाला है। उसके बाद में चैप्टर नंबर फोर है हमारे क्वाड्रेटिक इक्वेशन यानी द्विघात समीकरण। तो द्विघात समीकरण वाला जो चैप्टर है उसमें भी एक एक क्वेश्चन है आपके पूर्ण वर्ग विधि। तो पूर्ण वर्ग विधि है, काफ़ी बार ये बोर्ड एग्जाम में आती है, लेकिन इससे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप देखिए एक्सरसाइज 4.3 के अंदर जो आपके द्विघाती सूत्र है यानी क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है वो आपको अच्छे से सीखना है। क्वाड्रेटिक फॉर्मूला है माइनस का b plus minus root b square minus four a c और बट्टे में आपको लिखना है टू ए। और इसमें जो क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर थ्री आपको दे रखा है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यानी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, हर बार बोर्ड एग्जाम में आता है। निम्न समीकरणों के मूल ज्ञात कीजिए। तो जो बट्टे में जो आपको इक्वेशन है इनका आपको मूल ज्ञात करना है, इनका आपको रूट ज्ञात करना है और द्विघाती सूत्र है, इससे आप आराम से इसको बना सकते हैं। उसके बाद में पांचवा चैप्टर है आपके समांतर श्रेणी, और समांतर श्रेणी के अंदर आपके एक क्वेश्चन हर बार आता है जो आपके है 5.3, यानी 5.3 के अंदर एक क्वेश्चन है आपके योग वाला, यानी एस एन वाला। तो सबसे पहले आपको एस एन का जो फॉर्मूला है, जो सूत्र है, वो आपको अच्छे से याद करना है। यानी 5.3 के अंदर आपके एक क्वेश्चन आता है हर बार बोर्ड एग्जाम में। क्वेश्चन क्या है वो आप देख सकते हैं, जो क्वेश्चन नंबर फोर है, इसमें नंबर चेंज हो सकता है, लेकिन इसी टाइप का, इसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपसे एन पूछा जाएगा। यानी 636 योग प्राप्त करने के लिए एपी 9 17 25 के कितने पद लेने चाहिए। तो इसमें ये 636 से योग दे रखा है, इसकी जगह और नंबर आ सकता है। और यहाँ पर जो एरिथमेटिक प्रोग्रेशन दे रखी है नाइन नौ सत्रह पच्चीस, तो इसकी जगह और कोई नंबर आ सकते हैं, लेकिन इसमें इसी के अकॉर्डिंग, इसी के टाइप, इसी के आधार पर एक क्वेश्चन आपको इस चैप्टर से देखने को मिलेगा और तीन या चार नंबर का क्वेश्चन आपके आने वाला है। उसके बाद में है त्रिभुज यानी ट्रिंगल, और ट्रिंगल का सबसे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर बार आपके बोर्ड एग्जाम में आता है, ओके, गारंटेड क्वेश्चन है और एग्जाम्पल है वो मैं आपको बता देता हूँ कि चैप्टर नंबर छः में उदाहरण नंबर तेरह, उदाहरण नंबर तेरह क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि बी एल और सी एम एक समकोण त्रिभुज ए बी सी की मध्यिकाएं हैं तथा इस त्रिभुज का कोण ए समकोण है, सिद्ध कीजिए four B L square plus C M square बराबर फाइव बी सी स्क्वायर। और ये क्वेश्चन मैंने आसान शब्दों में, आसान भाषा में और बहुत ही अच्छे से मैंने समझा रखा है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहां जाकर इस क्वेश्चन को आप आराम से बना पाएंगे, आराम से आप सीख जाएंगे। और ये छः नंबर का आपके बोर्ड एग्जाम में इस बार आने वाला है, क्योंकि 10 वर्षों से लगातार ये क्वेश्चन आपके आ रहा है, तो इस बार भी 101% ये क्वेश्चन आने वाला है। उसके बाद में है निर्देशांक ज्यामिति, जो चैप्टर नंबर सात है आपकी कोऑर्डिनेट जियोमेट्री। तो कोऑर्डिनेट जियोमेट्री के अंदर आपके एक्सरसाइज जो 7.3 है, 7.3 है आपके त्रिभुज का क्षेत्रफल यानी ट्रिंगल, एरिया ऑफ ट्रिंगल। तो एरिया ऑफ ट्रिंगल के अंदर एकमात्र एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर बार आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलता है, जो 7.3 के अंदर है क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि जो शीर्ष दे रखे हैं आपको एक त्रिभुज के जीरो माइनस का वन, टू, वन और जीरो थ्री वाले त्रिभुज की भुजाओं के मध्य बिंदु से बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और इस इस क्षेत्रफल का दिए हुए त्रिभुज के क्षेत्रफल के साथ अनुपात ज्ञात करना है, यानी रेशो निकालना है। और ये छः नंबर में देखने को आपको मिल सकता है बोर्ड परीक्षा 2023 में, तो ये छः नंबर भी आपको कन्फर्म करने हैं। ओके, उसके बाद में हम बात करें आपके चैप्टर नंबर चैप्टर नंबर आठ है त्रिकोणमिति का परिचय। तो त्रिकोणमिति के अंदर जब आप त्रिकोणमिति के अंदर आते हैं, त्रिकोण सारे चैप्टर आप पढ़ लेंगे, लेकिन त्रिकोणमिति के अंदर जैसे ही आप आते हैं तो इसमें देखिए बच्चों को ज़्यादा डर लगता है क्योंकि एकदम हार्ड चैप्टर है, लेकिन इतना हार्ड नहीं है जितना आप समझ रहे हैं। ओके, तो इसमें देखिए जो बड़े मार्क्स में जो क्वेश्चन आते हैं वो आपके आते हैं एक्सरसाइज 8.4। ओके, तो इसमें आपको सिद्ध करने वाले जो क्वेश्चन है उसमें मैं आपको टिक करवाऊंगा। इसमें आपको तीन क्वेश्चन टिक करवाऊंगा और एक क्वेश्चन आपको इस बार बोर्ड परीक्षा 2023 में देखने को मिलेगा। तो एक है आपके तीसरा क्वेश्चन है जो हर बार बोर्ड एग्जाम में आ रहा है, टेन थीटा बटे one minus cot theta plus cot theta बटे वन माइनस टेन थीटा बराबर में है one plus sec theta into cosec theta. तो ये वाला क्वेश्चन आपको तैयार करना है, ये मिल सकता है। और उसके बाद में एक है आपके क्वेश्चन नंबर सिक्स, यानी root one plus sine A बटे वन माइनस साइन ए बराबर सेक ए प्लस टेन ए। एक क्वेश्चन ये है आपके, और एक ये वाला दस वाला क्वेश्चन है one plus tan square theta बटे one plus cot square theta बराबर one minus tan square theta बटे one minus cot square theta बराबर टेन स्क्वायर थीटा। तो ये आपके छः या सात नंबर के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे बोर्ड परीक्षा 2023 में। तो तीन क्वेश्चन, एकमात्र तीन क्वेश्चन मैंने टिक करवाए हैं। अगर आपने ये तीनों क्वेश्चन कर लिए तो इनके अलावा आपको एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। ओके, उसके बाद में है आपके त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग। तो इसमें आपके एक इसमें भी आपके एक क्वेश्चन है, इसमें दो क्वेश्चन मैं आपको टिक करवाऊंगा और दोनों में से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, तो एक है आपके, देखिए सबसे पहले आपको आना है 9.1 में, और 9.1 के अंदर आपको क्वेश्चन दे रखा है क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 10 है और एक है आपके क्वेश्चन नंबर 12। ये दोनों क्वेश्चन आपके हर बार बोर्ड एग्जाम में आते हैं और दोनों में से एक क्वेश्चन आपको 2023 की बोर्ड एग्जाम में Maths के पेपर में देखने को मिलेगा चैप्टर नंबर 9 से। ओके, तो दोनों क्वेश्चन को आपको तैयार करना है। और उसके बाद में है सर्कल। सर्कल में है आपके वृत्त, यानी वृत्त से आपके कौन सा क्वेश्चन आएगा, तो वृत्त से भी काफ़ी सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन एकमात्र एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर बार आपके बोर्ड एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। ओके, तो वो कौन सा क्वेश्चन है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको 10.1 के अंदर आना है। 10.1 के अंदर एक भी क्वेश्चन नहीं है, लेकिन प्रमेय 10.2 ये आपके हर बार बोर्ड एग्जाम में आ रही है। इस बार 2023 की बोर्ड एग्जाम में ये प्रमेय आपको चार नंबर देने वाली है, चार मार्क से ये देने वाली है। चार नंबर आपको आराम, चार नंबर ये आराम से आप तय कर सकते हैं, तैयार कर सकते हैं कि बाह्य बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं की जो लंबाइयां हैं वो क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो इस प्रमेय को आप देखें अच्छे से, आप इस प्रमेय को समझें और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस बार 100% आने वाली है। उसके बाद में है रचना यानी कंस्ट्रक्शन। तो कंस्ट्रक्शन में भी है आपके एक क्वेश्चन। ओके, तो एक क्वेश्चन मैं आपको इसमें बताऊंगा जो आपके सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, खतरनाक क्वेश्चन है, जो हर बार बोर्ड एग्जाम में, आपके हाफ ईयरली एग्जाम में, मेन एग्जाम में, सब में आता है। ओके, तो 7.6 सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचिए और इसे पाँच अनुपात आठ के अनुपात में विभाजित कीजिए और दोनों भागों को मापिए। तो ये क्वेश्चन आपके वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, इस बार आपके 101% ये क्वेश्चन 2023 की बोर्ड एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। तो अच्छे से आपको कंप्लीट तैयार करना है। और उसके बाद में चैप्टर नंबर 12 है आपके वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल। तो इसमें 8 या 10 टोटल फॉर्मूले हैं। तो पहले तो आपको फॉर्मूले याद करने हैं। ओके, फॉर्मूले याद करने के बाद इसमें एक क्वेश्चन आपको दिया गया है और क्वेश्चन नंबर है 7, यानी 12.2 की एक्सरसाइज में सातवां जो प्रश्न है ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और हर बार बोर्ड एग्जाम में आता है कि त्रिज्या 12 सेमी वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 120 डिग्री का कोण अंतरित करती है, बनाती है, तो संगत वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो एक क्वेश्चन आपको ये तैयार करना है और एक 12.3 के अंदर भी है जो सबसे खतरनाक सबसे इम्पोर्टेंट प्रश्न है, तो वो प्रश्न भी आपको आना चाहिए अच्छे से, हर बार आता है आपके बोर्ड एग्जाम में, इस बार 2023 की बोर्ड एग्जाम में भी आपको देखने को मिलेगा। ओके, तो ये वाला जो क्वेश्चन आपको दे रखा है, ये वाला जो क्वेश्चन दे रखा है आपको क्वेश्चन नंबर बारह, बारह पॉइंट थ्री एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर 12 है, ये आपको अच्छे से तैयार करना है। ओके, इसमें छायांकित भाग का क्षेत्रफल आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद में है नेक्स्ट पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, यानी चैप्टर नंबर 13 है। तो चैप्टर नंबर 13 में भी एक या दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले 13.1 में पहला क्वेश्चन है, ये आपके हर बार यानी 2010 से लेकर 2021 तक लगातार ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं, हर बार ये बोर्ड एग्जाम में आता है और इस बार भी आने वाला है। उसके बाद में नेक्स्ट आप आइए एक्सरसाइज 13.4 यानी 13.4 की जो एक्सरसाइज है उसमें, और उसमें आपको क्वेश्चन टिक करना है 13.4, एक्सरसाइज 13.4। तो 13.4 के अंदर देखिए इसमें जो दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न लगातार आ रहा है बोर्ड एग्जाम में। एक शंकु के छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई 4 सेंटीमीटर है और इसके जो वर्तीय सिरे हैं उनके परिमाप, उनकी परिधियां दे रखी है 18 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर। तो इस छिन्नक का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें निकालना है। ओके, तो सबसे पहले इसका फॉर्मूला याद करना है छिन्नक का आयतन का, उसके बाद में आप इसको ज्ञात कर सकते हैं। उसके बाद में है चैप्टर नंबर 14 सांख्यिकी, सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है और जो बच्चे पास होते हैं वो इसी चैप्टर से होते हैं। ओके, एकदम इजी चैप्टर है। तो इसमें देखिए कौन से इंपॉर्टेंट हैं, तो इसमें तीन चीज़ें आपने पढ़ी हैं। माध्य पढ़ा है जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं अपन, मीन कहते हैं, और एक आपने पढ़ा है माध्यक जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं अपन, मीडियन कहते हैं, और एक आपने पढ़ा है बहुलक।
जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, यानी मीन, मोड और मीडियन, ये तीनों चीज़ें आपने पढ़ी है। ओके, तो तीनों ही चीज़ें आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तीनों ही चीज़ें आपको पढ़नी है अच्छे से, आपको बार बार प्रैक्टिस करनी है हर क्वेश्चन को लेकर। जिसमें मीन है जो माध्य है, इसकी तीन विधि है, एक है आपके डायरेक्ट यानी प्रत्यक्ष, और एक है आपके एज्यूम्ड जिसको कल्पित माध्य कहते हैं, और एक आपके स्टेप डेविएशन है यानी पद विचलन विधि। तो इनकी तीनों विधि भी आपको अच्छे से आनी चाहिए। तो माध्य, माध्यक और बहुलक, इसमें कोई इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि एग्जाम में जो क्वेश्चन है उनके तो नंबर चेंज होंगे, सारणी आएगी, एक आपके टेबल आएगी एग्जाम में, और ऊपर है आपके वर्ग अंतराल और नीचे आपके बारंबारता। तो इससे आपको माध्य भी पूछ सकता है, माध्यक भी पूछ सकता है, बहुलक भी पूछ सकता है। तो ये अच्छे से आपको तैयार करना है, इन तीनों चीज़ों को आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में चैप्टर नंबर पंद्रह है आपके प्रोबेबिलिटी यानी प्रायिकता। अब देखिए प्रायिकता के अंदर आपके दो या तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, क्योंकि इससे शॉर्ट जो क्वेश्चन है वो ज़्यादा आते हैं। ओके, तो पहले आपको एक्सरसाइज में आना है यानी पंद्रह पॉइंट एक। तो पंद्रह पॉइंट एक में एक क्वेश्चन आपके शॉर्ट है जो हर बार आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलता है कि किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग कितना होता है, एक होता है। तो ये आपको अच्छे से तैयार करना है। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर फाइव है, यदि पी ई बराबर जीरो पॉइंट जीरो फाइव है तो ई नहीं की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, एक ये वाला क्वेश्चन तैयार करना है। और एक है आपके क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, एक पेटी में नब्बे डिस्क हैं जिन पर एक से नब्बे तक की संख्याएं लिखी हुई हैं। इस पेटी में से एक डिस्क की आदर्श निकाली जाती है, प्रायिकता ज्ञात करनी है, दो अंकों की संख्या, पूर्ण वर्ग संख्या और पाँच से विभाज्य संख्या। तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं, अगर आपने ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अच्छे से आपने तैयार कर लिए तो आप Maths के अंदर इस बार 2023 की बोर्ड एग्जाम में 80 नंबर का जो आपके पेपर आने वाला है मैथ का, उसमें से 50 नंबर आपके कन्फर्म है और बाकी के जो 30 नंबर हैं उसके लिए पार्ट टू आने वाला है। तो उससे वीडियो का आप वेट करें और जैसे ही पार्ट टू आएगा तो 30 नंबर उससे आपके कवर करवाए जाएंगे। ओके, यानी 80 में से 80 नंबर इस बार हर बच्चे के हर बच्चे के आने चाहिए Maths के अंदर। तो कौन-कौन ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस बार Maths के अंदर 80 में से 80 नंबर का स्कोर करना चाहते हैं, तो उन बच-, उन सभी बच्चों को एक बार कमेंट जरूर करना है।